कारवान टीबी हर पल आपके साथ हो तुम छेत्र की सान जागो उठो करो मत दान वादा नहीं विकास करेंगे साथ दीजे काम करेंगे यह कहना है योगेंद्र मौरे गुड्डू की पत्नी जिला पंचायत की उमिद्वार अंजली मौरे का अंजली मौरे बरेले के नवाब गंचेत्र वार्ड नमबर चार की जिला पंचायत सदस्य की प्रत्यासी है जिन्होंने आज ग्राम पंचायत बर्खन में जन संपर्क कर लोगों को वोट देने की अपील की उन्होंने कहा कि वह पहली बार चुनावी मैदान में उतरी है और उनकी जीत भी सुनिश्चित है और क्या कुछ कहा देखिए इस खास रिपोर्ट में कि आम व्यक्ति हो कि उनको मैं दूर कर सकूं और जितना मस्य हो सकेगा एंसले मैं सयोग करूँगी अपनी तरफ से हो यह सरकार की तरफ से योजनना लाने का प्रयास करूँगी और कोशिश करूँगी कि अधिक से अधिक योजनाई सर्साबा अन辉न के लिए आपका बर्खना है और आसबास में सोड़े आगा है कई गाउं में मैं गहीं हूं जहां पर दोडों की समस्या हैं कई व्यक्ति ऐसे हैं जिनके निकलने करी रास्ता भी ठीक नहीं हो आप पानी घरा हुआ है तो जब भी उनके सामने जाओ तो बस उनकी यही प्राथना होती है कि आप हमारे सीसी रोड पड़वाएं इस प्रकार की समस्या है ब्यापते हैं आप अगर निशले इस तरह तक जाकर देखेंगे फील्ड में जाकर तो आपको बहुत साई समस्याओं को से आप परचित होंगे वहां पर जाकर ब्यूविन प्रकार की समस्या हैं और सब यही कि प्यास करें, कि अगर मैं आप चुनाव में सफल ओ धी हैं तो मैं उन समस्याओं को निराकर्ण सरकार द्वारा करें मेरा चुनाओं चिन है आर्य, क्या संदेश देंगे हैं आप अपने चुनाओंचुन डार अपने फॉड़्रों को कि हमारे ही संदेश है कि आप जो है आरी पर मोहल लगाएं कि अधिक से अधिक से अधिक प्रयास करूंगी अधिक से अधिक समस्य आप सबके बीच में हैं उनको निदान करवा सकूँ पहली बारी मैंने प्रयास किया है कि मैं इसमें सफल हो सकूँ सर वैसे जब जनसाधान की पीच में जाते हैं तब लगता है एक पॉजिटिव थिंकिंग हमारे पास आती है वो लोग कहते हैं कि हाँ अगर आप हमाई समस्यां को सुनोगे तो हम आपका सहयोग करेंगे और बाकी तो सर ईश्वर की मर्जी है जैसा भी होता है वाड नमर 4 में आप गूंदी है आपको सबसे बड़ी समस्या यही आने जाने की आता है संबंदी जो समस्थ्या हैं बस वही सामने आती है कि रोड वगरा नहीं है नालियां अच्छी नहीं है या प्रकाश की विवस्ता नहीं है गाहों में इस समस्थ्या सामने आती है कि कारवाण टीबी हर पल आपके साथ